Hello everyone, welcome you all engineers wallah. मैं हूं अंकुर त्यागी और आज हम लोग डिस्कस करेंगे UKPSC JE का कट ऑफ और कितने मार्क्स जरूरी हैं। बहुत सारे स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे, बहुत सारे स्टूडेंट का मैसेज आ रहा था कि सर एक वीडियो आप बनाइए कि कितने क्या कट ऑफ रही थी और कितने मार्क्स लेके आने जरूरी हैं, लगभग लगभग हम क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करें कि फाइनल हमारा सिलेक्शन हो जाए। अगर मैं बात करूं तो UKPSC JE it means Uttarakhand के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और जैसा कि आप पहले से जानते हैं, बहुत सारे उत्तराखंड के एस्पिरेंट हैं जो वो जानते हैं 2013 में फॉर्म आया था, एक वैकेंसी 2013 में आती है, 2016 में एग्जाम होता है, 2018 में उसका फाइनल रिजल्ट आता है। अभी रिसेंट में जो वैकेंसी आई है इसमें भी अच्छा खासा नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, लगभग 861, 800 के आसपास बेटा केवल सिविल इंजीनियर के लिए मैं बात करूं तो ये वैकेंसीज हैं और ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है पूरे उत्तराखंड के लिए, JE एस्पिरेंट के लिए, क्योंकि ओवरऑल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के अकॉर्डिंग भी देखें, एग्जाम का लेवल देखें और प्रीवियस कट ऑफ की भी अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि ये 2013-14, 2013 में एग्जाम हुआ। मैं बता दूं बहुत सारे स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज रहते हैं। 2013 में वैकेंसी आई थी, जो नोटिफिकेशन आया था वो कब आया था? नोटिफिकेशन आया था 2013 में। फिर एग्जाम हुआ, जो एग्जाम हुआ वो हुआ 2016 में और इसका जो फाइनल रिजल्ट आया था वो आया था 2018 में। ठीक है, अब 2018 के बाद अब रिसेंट में एक और वैकेंसी आपके सामने है, फॉर्म सभी ने फिल कर ही दिया होगा। बट सवाल यह है कि सर क्या कट ऑफ रही थी? देखो बेटा, अब से पहले इंटरव्यू होता था, बट इस बार, इस बार के रिक्रूटमेंट में इंटरव्यू को खत्म कर दिया है। और अगर इंटरव्यू को खत्म कर दिया है तो यहां से हमें यह समझने की जरूरत नहीं है कि कट ऑफ कम जाएगा या क्या वेरिएशन रहेगा। आज हम उसी पर बात करने वाले हैं और वीडियो को अंत तक देखिए, आपको बहुत सारा लर्निंग यहां से मिलेगा, कुछ ना कुछ आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। हम बात करें तो यह है फॉर इंटरव्यू मार्क्स। देखो इंटरव्यू मार्क्स के लिए कट ऑफ ये था, बट इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि हमारा फाइनल कट ऑफ क्या रहा था। तो बेटा अगर मैं बात करूं जनरल के लिए, तो जनरल के लिए फाइनल कट ऑफ रहा था आपका 611 और ये जो टोटल नंबर ऑफ 920 मार्क्स हैं, ये टोटल 920 मार्क्स में से 611 कट ऑफ रहा था फाइनल, किसके लिए? जनरल कैटेगरी के लिए। अब एक चीज और मैं बाकी स्टूडेंट के लिए बोल देता हूं, जैसे शेड्यूल कास्ट को हम देखें, आ, मतलब एससी, एससी कैटेगरी के लिए देखें तो बेटा ये 502 और हम एसटी के लिए देखें तो ये 512, ये आप देखेंगे तो ये 512, ठीक है। अब बात आती है एससी एसटी, ये हो गया। और अब बात करते हैं थोड़ा ओबीसी के लिए। जो ओबीसी है उसका भी लगभग बेटा ये 523। अब एक बार आप खुद कंपेयर कीजिए कि चलिए ठीक है, यहां पे 100 मार्क्स का एक वेरिएशन है जनरल कैटेगरी के लिए, बट, बट बाकी सभी में आप देखेंगे 10 टू 20 मार्क्स का मैक्सिमम वेरिएशन है एससी एसटी ओबीसी। तो एक बात तो यहां से क्लियर हो गई कि अगर जनरल कैटेगरी के लिए बात करें तो 611 नंबर पर फाइनल सिलेक्शन हो गया था सभी स्टूडेंट्स का, और या जो अपना मिनिमम, अ, मार्क जो लास्ट स्टूडेंट सेलेक्ट हुआ था वो 611। अब समझने की बात यह है कि सर इस बार तो इंटरव्यू नहीं है। बेटा इस बार इंटरव्यू नहीं है, हम समझते हैं इस बात को कि इंटरव्यू में कुछ मार्क्स जो है कहीं ना कहीं सबके, अ, लगभग लगभग 50% तक मार्क्स इजीली आपको मिल जाते हैं। बट आप ये देखिए कि कंपटीशन लेवल जैसा बढ़ा है, कंपटीशन के अकॉर्डिंग देखेंगे तो ओवरऑल, ओवरऑल हम बात करें बेटा तो कहीं ना कहीं ये सेम कट ऑफ को आपको बेंचमार्क बनाना होगा और इसी बेंचमार्क को समझते हुए तैयारी करनी है। हाँ, ऑब्वियसली इससे ऊपर कट ऑफ आपका नहीं जाने वाला है, लगभग लगभग इतना ही कट ऑफ रहने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस बार इंटरव्यू खत्म कर दिया है। पेपर 2 में आपका इरिगेशन, हाइड्रोलॉजी, फ्लूइड मैकेनिक्स, ये मेजरली तीन सब्जेक्ट्स जो है आपसे पूछे जाएंगे। और अगर आप इन तीन सब्जेक्ट को कंप्लीट अच्छे से कर लेते हैं तो आप ये सोचिए 360 मार्क्स के तो ये केवल तीन सब्जेक्ट हो गई, 360 नंबर के तो केवल ये सब्जेक्ट हो गए। इसका मतलब लगभग लगभग आपका 50% से भी ज्यादा केवल पेपर 2 आपका, अ, सिलेक्शन डिसाइड कर रहा है। अब पेपर 2 में आपको तीन ही सब्जेक्ट अच्छे से कवर करने होंगे और तीन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप अपने स्कोर को, अपने जो है मार्क्स को कहीं ना कहीं मेरिट के लिए ऊपर लेके आ सकते हैं। तो आपके लिए बेस्ट पार्ट क्या होगा कि पेपर 2 यानी यहां पर जो तीन सब्जेक्ट हैं इसमें आप अच्छे से एक्यूरेसी के साथ नंबर ऑफ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें। तो क्या होगा, जो फर्स्ट पेपर होगा और हिंदी और इंग्लिश, देखो बेटा टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं, हिंदी का सबका लेवल लगभग बराबर रहता है, वहां बहुत बड़ा वेरिएशन नहीं रहने वाला है। इंग्लिश लगभग सबका बराबर रहने वाला है, वहां पर भी वेरिएशन नहीं है। पेपर वन, पेपर वन में सभी सब्जेक्ट पूछे जाएंगे तो वहां पर भी बहुत बड़ा वेरिएशन नहीं रहने वाला। इसका मतलब यहां तक सभी स्टूडेंट, अ, अप्रोक्स सब बराबर रहेंगे, सब इक्वल रहेंगे। बट, बट ये जो पेपर 2 है, ये पेपर 2 होगा डिसाइडिंग पेपर।
ये पेपर टू डिसाइडिंग पेपर होगा। और ओवरऑल फिर से मैं एक ही बात बोलूँगा, अगर आप इन तीन सब्जेक्ट पर अच्छे से फोकस कर लेते हैं तो डेफिनेटली आप लीड कर सकते हैं और आप final cut off cross final cut off को क्रॉस कर सकते हैं। अब बात यह है सर, कट ऑफ 611, 502, 523, 512, हम लगभग मान के चलते हैं कि जो हमारा बेंचमार्क है, हम बेंचमार्क क्या लेके चल रहे हैं, 611 नंबर। इतना ही आप कट ऑफ को बेंचमार्क रखिए, इसी पर तैयारी कीजिए। आप बिल्कुल भी पैनिक होने की कोई जरूरत नहीं है, या फिर जो है इतना हेजिटेट होने की जरूरत नहीं है कि सर कंपटीशन बढ़ रहा है, पता नहीं क्वेश्चन का लेवल क्या होगा, इंटरव्यू खत्म कर दिया। नहीं बेटा, क्वेश्चन का लेवल वही रहेगा, सिलेबस भी लगभग लगभग बिल्कुल सेम है, कोई बहुत बड़ा चेंजेस नहीं है। नंबर ऑफ, और आपने जो टेक्निकल सिलेबस पढ़ा है, हाँ इतना हो सकता है कि पहले डायरेक्ट डेटाबेस क्वेश्चन ज्यादा होते थे, बट अब थोड़ा सा जो है एक मॉडिफाइड वे में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसका मतलब आपको किसी भी बुक का रिपीटेड क्वेश्चन थोड़े कम देखने को मिलेंगे, बट क्वेश्चन सिंपल होंगे। अगर आपने टॉपिक को एक बार पढ़ा है, एक बार टॉपिक को अच्छे से अंडरस्टैंड किया है, तो कहीं ना कहीं उसके ओवरव्यू से ही क्वेश्चन रहने वाले हैं। न्यूमेरिकल परसेंटेज रहेगा, पहले एग्जाम में भी रहा है, अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखेंगे, अब भी अभी भी न्यूमेरिकल पोर्शन रहेगा, बट बहुत ज्यादा नहीं रहेगा। न्यूमेरिकल पोर्शन आपका 30 टू 40 परसेंट जाएगा और आपका 60 टू 70 परसेंट जो है बेटा आपका पूरा थियोरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन रहेंगे और एक कुछ स्टैटिक डेटा भी रहेगा, वन लाइनर जस्ट ओवरव्यू से क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो बस अपने आप को स्टेबल रखना है और अच्छे तरीके से जो आपको बेंचमार्क बनाना है, ये आपके टोटल मार्क्स थे, ये टोटल मार्क्स थे, और इन टोटल मार्क्स में से आपको फाइनली जो बेंचमार्क बनाना है, मैं आपको बता दूँ सभी स्टूडेंट को 650 मार्क्स का बेंचमार्क लेके चलना है। और 650 मार्क्स में भी आपको ये तीन सब्जेक्ट पे बहुत अच्छे से फोकस करना है, ताकि पेपर टू में आप अच्छे से अगर लीड कर जाते हो तो डेफिनेटली फाइनल मेरिट के अंदर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग कितना बेंचमार्क रखेंगे, जिन बच्चों का भी क्वेरी था वो 650 को लेके आप तैयारी करें, मतलब 650 बेंचमार्क है, इतने से ऊपर ही ऊपर आपको मार्क्स लेके आने पड़ेंगे, ये बिल्कुल श्योर है। इंटरव्यू के जो मार्क्स हैं उसमें आपको हम मान के चलते हैं कि भाई <clears throat> थोड़े 50 परसेंट तक मार्क्स मिल जाते हैं, बट अगर हम रिटर्न देते हैं, उतने ही मार्क्स का रिटर्न देते हैं तो शायद उतने ही मार्क्स नहीं आ पाते हैं। बिल्कुल बात सही है, बट बेटा <clears throat> ये जो इतने मार्क्स आपको 50 परसेंट मार्क्स लेके आने पड़ेंगे, यानी उतना ही मार्क्स लेके आना पड़ेगा जितना इंटरव्यू के साथ लेके आना पड़ा था फाइनल सिलेक्शन के लिए। इस बार टोटल रिटर्न के थ्रू ही आपको इतने मार्क्स लेके आने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि थोड़ा कंपटीशन को कंसिडर करते हुए, और आप भी जानते हैं कि कहीं ना कहीं जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस है वो भी बढ़ा है और स्टूडेंट्स का अंडरस्टैंडिंग लेवल भी इंक्रीज हुआ है। इन सबको देखते हुए ओवरऑल जितना मैं समझता हूं अपने एक्सपीरियंस के बिहाफ पे और इस कट ऑफ डेटा के बिहाफ पे आपको 650 बेंचमार्क 650 मार्क्स पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और आपकी कट ऑफ जो है ये जनरल कैटेगरी के लिए मैं बात कर रहा हूं, बाकी अदर कैटेगरी के लिए भी आप जो है अपना 550, 550 और 600 के बीच में, देखो बेटा यहां से ये एक रेंज है 650 से 600 का और एक 600 से 600 से एक आपका रेंज है 550। ये बहुत नैरो रेंज है, बट इस रेंज में आपको डेफिनेटली मार्क्स लेके आने पड़ेंगे। और ऐसा नहीं है कि आप किसी एक पेपर में ही बहुत ज्यादा कर पाएंगे, ऐसा भी बिल्कुल नहीं है। आपको एक यूनिफॉर्म जो है तैयारी करनी पड़ेगी। हिंदी के लिए, इंग्लिश के लिए आपको ये ज़रूर बेनिफिट मिलेगा कि बेटा सभी टेक्निकल एस्पिरेंट जो हैं वो कहीं ना कहीं हिंदी और इंग्लिश में लगभग लगभग बराबर स्कोर करेंगे। ये प्रीवियस ईयर एग्जाम्स का भी कहीं ना कहीं ये पैटर्न रहा है या फिर ये रिजल्ट देखने को मिला है कि टेक्निकली साउंड होते हैं स्टूडेंट, बट हिंदी इंग्लिश में लगभग सबकी तैयारी बराबर होती है, सबके मार्क्स बराबर होते हैं। तो वहां पर बहुत ज़्यादा हेजिटेट होने की या फिर जो है डिस्कम्फर्ट होने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप मोटिवेट रहिए, pw हमेशा आपके साथ है। pw का लाइव बैच ऑलरेडी अनाउंस्ड है और बहुत ही लो प्राइस में अनाउंस है। तो अगर आप वहां से सपोर्ट लेना चाहते हैं तो वहां से भी आप सपोर्ट ले सकते हैं, वो गेटवे भी आपके लिए ओपन है, यहाँ से आप सपोर्ट ले सकते हैं। इवन मैं आपको बता दूं, हाइड्रोलॉजी और इरिगेशन और एनवायरनमेंट जो है ये सब्जेक्ट मैं ही डील कर रहा हूँ। लाइव बैच चल रहा है, अभी स्टार्टिंग की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। प्रॉपर आपको अच्छे तरीके से तैयारी कराई जा रही है और अभी टाइम है। जो स्टूडेंट अभी भी तैयारी करना चाहते हैं बस वो पर डे अपना एवरेज वन आवर थोड़ा एक्स्ट्रा दें, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट दें और यहां से सिलेक्शन लिया जा सकता है। ये बिल्कुल सत्य है कि आप ये समझें कि बिल्कुल आपने अब से पहले कुछ नहीं पढ़ा है तो बेटा उसके लिए तो कहीं ना कहीं वो जो है एक टफ टास्क होगा। बट अगर आपने पहले से तैयारी की है, थोड़े आप तैयारी के मोड में हैं, तो यहां से आप अपने रिवीजन को फास्ट करते हुए सिलेक्शन ले सकते हैं। तो ओवरऑल मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको benchmark six six fifty to six hundred for general, for for general यानी अनरिजर्व कैटेगरी और आपका 600 टू 550 जो है आपका ओ ओबीसी और अपना एससी और एसटी, ये इस रेंज को अपना बेंचमार्क बना के चले। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहां पर आप एक चीज और देखेंगे, यहां पर एक, एक पॉइंट और देखेंगे कि डिपार्टमेंट का क्या-क्या कट ऑफ गया था, डिपार्टमेंट वाइज क्या-क्या कट ऑफ गया था। तो बेटा ये जो pw है ये आप जानते हैं पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, जो आरडब्ल्यू है इसको आप जानते हैं rural work department, rural work, ग्रामीण विकास, अ, जो है डिपार्टमेंट। अब ये आपका क्या होगा, रूरल वर्क डिपार्टमेंट। अब आ गया डीडीडब्ल्यू, ये डीडीडब्ल्यू क्या है बेटा, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वाटर। ये क्या है, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वाटर। और आईडी मीन्स इरिगेशन डिपार्टमेंट। तो ओवरऑल हम बात करें, हर एक स्टूडेंट की चॉइस होती है, एक प्रायोरिटी पे रहता है pw, ठीक है, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट। तो अगेन इसका जो कट ऑफ अभी हमने डिस्कस किया था 611, वो इसी का था, और 600 जस्ट 11 नंबर कम आपका रूरल वर्क डिपार्टमेंट 600 था, और आपका, अ, डिपार्टमेंट ऑफ ये लगभग पांच सौ तिरपन, साढ़े पांच सौ ये हो गया, और इरिगेशन और इसका तो लगभग बराबर है। तो यहां से भी एक आइडिया आपको बिल्कुल साफ-साफ देखने को मिल रहा है कि साढ़े पांच सौ नंबर जो है आपको साढ़े पांच सौ से लेकर और आपका जो है, अ, साढ़े छह सौ तक, ये हंड्रेड रेंज, हंड्रेड मार्क्स की जो रेंज है, इस बीच आपका सिलेक्शन होने के पूरे चांसेस हैं। बट ये बेटा फाइनल मार्क्स हैं, आपको तैयारी के लिए या फिर एक तरीके से जो एग्जाम को अटेम्प्ट करना है वो आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए कि आप 650 से नीचे नहीं जाएंगे, क्योंकि आपका कुछ वहां पर एरर भी आएगा, कुछ क्वेश्चन गलत भी होंगे। तो अपना बेंचमार्क अगर आप 650 लेके चलते हैं और एक्यूरेसी आपका अच्छा आप मेंटेन करते हैं तो डेफिनेटली आपको फाइनल सिलेक्शन यहां पर 600 से लेकर और साढ़े पांच सौ तक के बीच में मिल जाएगा। यानी कि 600 से साढ़े पांच सौ, पांच सौ पचास की जो रेंज है, 50 नंबर की जो रेंज है, इस बीच आपको सिलेक्शन मिल जाएगा। तो मिनिमम साढ़े पांच सौ आपका होना ही चाहिए। आप बेंचमार्क कितने को लेके चल रहे हैं, 650, ठीक है। तो जब पेपर अटेम्प्ट करेंगे तो इस बात का आप विशेष ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है शेड्यूल कास्ट। शेड्यूल कास्ट में भी आप देख सकते हैं बेटा 502 एससी, एससी कैटेगरी में बात करें तो 502 ये यहां पर गया है। हाँ, इसमें डिफरेंस अच्छा खासा मिल गया। आगे अगेन अगेन आप देखेंगे तो 500 से 500 से और 450 की रेंज, 500 से 450 की रेंज आपका यहां, अ, निकल के आ रही है। इसका मतलब ओवरऑल अगर हम <clears throat> unreserved category के लिए बात करें तो बेटा आपका 600 से लेकर और आपका ये 550, ये एक रेंज है फाइनल सिलेक्शन के लिए। दूसरा सभी डिपार्टमेंट के लिए, इस बीच आपको कोई ना कोई डिपार्टमेंट मिल ही जाएगा। अगर एससी के लिए बात करें, एससी के लिए बात करें तो ये रेंज आता है, ये आप खुद भी देख सकते हैं, आपको खुद दिखाई देगा ये 500 से 450, और आपका जो एसटी है, आप एसटी कैटेगरी को यहां से देख सकते हैं, ये भी आपका लगभग 577 और ये 400 और ये यानी साढ़े चार सौ से ये भी बेटा आपका 500, इसमें भी आप 500 से 450 ये आपकी रेंज है। इतने रेंज में आपको जब एग्जाम आप अटेम्प्ट करते हैं तो इन बातों का ध्यान रखना है। अच्छा, एक चीज और है कि आपको लग रहा है इतना भी ज्यादा टफ नहीं है, आप डेफिनेटली आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी, आप बहुत बेहतर करेंगे, बस डीमोटिवेट नहीं होना है। और डीमोटिवेट का मतलब यह है कि अपना माइंड चेंज नहीं करना है। एक एस्पिरेंट के अंदर बेटा एक बाउंस बैक प्रॉपर्टी जरूर होना चाहिए, एक डिसिप्लिन्ड लर्निंग होना चाहिए उसका। ऐसा नहीं है कि आज आपने 10 घंटे पढ़ाई कर लिया, कल आपने 2 ही घंटे किया, नहीं, एक डिसिप्लिन्ड लर्निंग होना चाहिए और डिसिप्लिन्ड लर्निंग पीरियड भी होना चाहिए। दो चीज हो गई। तीसरा, बाउंस बैक प्रॉपर्टी होना चाहिए। अगर आप इधर उधर थोड़ा डाइवर्ट हो गए हैं या किसी भी तरीके से आपका माइंड चेंज हो गया है और आप डिप्लोमा होल्डर हैं, आपने या डिग्री होल्ड ये अपना डिप्लोमा किया हुआ है, आप एलिजिबल हैं एग्जाम के लिए, तो बिल्कुल भी यहां से डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। आपके पास लिमिटेड टाइम है, बाउंस बैक कीजिए और वापस एक बैटल फील्ड में आइए, ठीक है, वापस फील्ड में आइए, फाइट करिए अपने हाथ में बेटा, फाइट करना तो है ना, एक बार आप फाइट जरूर करिए। और डेफिनेटली फिर से मैं एक ही बात बोलूंगा, उत्तराखंड के लिए एक ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, बिग अपॉर्चुनिटी है। ये लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को जो एक एवरेज से थोड़ा भी ऊपर जिस बच्चे की तैयारी है वो यहां पर जूनियर इंजीनियर की चेयर लेके बैठेगा, ठीक है। और पूरे pw परिवार की तरफ से आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं और बहुत बहुत जो है बधाई और बेस्ट विशेज हैं आपके लिए। आप अच्छे से सेलेक्ट होइए, आपके हर कदम पर pw आपके साथ है, ठीक है। Thank you, thank you very much, wish you all the very best for your examination. Thank you.